कोरोना महामारी के दौरान, लॉकडाउन से उत्पन आर्थिक स्थिती से तंग आकर, देवघर में बाबा बैदिनात मंदिर क्षेत्र के खुदरा दुकानदारों ने राज्यव केंडर सरकार के विरोध में धर्ना प्रदर्शन किया। देवघर के शिवलोग परिसर में आयोजित इस धर्ना प्रदर्शन की अगुवाई सोना धारी जा कर रहे थे। इस दौरान वहां मौजूद दर्जनों दुकानदारों ने केंडर और राज्य सरकार से आर्थिक पैकेज मुहया कराने की मान की। बताते चले की देवघर में आर्थिक स्थिती का आकलन बाबा मंदिर में आने वाले श्रद्धालूओं पर आश्रित है। गौरतलब है कि पिछले करीब पांच महीने से मंदिर पूरी तरह से बंध है और यहां पर श्रद्धालूओं का आवागमन भी पूरी तरह से बंध जिसके कारण मंदिर से जुड़े व्यवसाई पर इसका खासा आसर पड़ा है जिसके क्या कुम के लोग हैं ये ना हे किसीके पास मांग सकते हैं लोगों सत पर्शन लोगडाउन का निर्भाय किया है आज इन लोगों ने लाइश्ट में विवस होके एक सांतिपून सोसल डिस्टन्स पालं करते हुए लगा के धर्णापरधर्ष म का कारिकरम किया। ये ख़बर, यहां से लेके राची दिल्ली तक पौचे। और जल्द से जल्द, इन सभी दुकनधारों के सामने जो आर्थिक इस्तिति आई है, ये राज शरकार आर्थिक package कुछ भोसना करेे। रहज समघरी मिलना चाहिए कम से कम कि लोकडाउन अब कब अनिस्षित काल है इक परिवारी बहुत संकट के यह संकट कैसे दूर हो वो हम चाहते हैं सरकार से कि हम लोग का संकट दूर करे ये कुछ राहत पैकेज का जो की हम लोग को मिलना चाहिए हम लोग बहुत असमर्थ है अगर आपने अभी तक हमारे चैनेल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट चैनेल को सब्सक्राइब करे और बगल वाले बेल आइकॉन को दबाना न भूले